अपरिमेय संख्याएँ इरेशनल नंबर्स। अभी तक हमने परिमेय संख्याओं का दार्शनिक रूपांतरण करके देखा, जैसे नौ बटे अठारह बराबर शून्य दशमलव पाँच, सात बटे छः बराबर एक दशमलव एक छः छः डॉट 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 बराबर एक दशमलव एक छः बार। इन उदाहरणों से यह बात स्पष्ट होती है कि इनका दशमलव प्रसार शांत होता है या अशांत आवर्ती होता है। क्या कुछ ऐसी संख्याएँ सोच सकते हैं जो अशांत हो पर आवर्ती नहीं? जैसे एक दशमलव चार एक चार दो एक तीन डॉट डॉट डॉट, एक दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच शून्य आठ डॉट डॉट डॉट, दो दशमलव दो तीन छः शून्य छः सात नौ सात सात चार डॉट डॉट डॉट। जैसा कि आप देख सकते हैं कि उपर्युक्त संख्याओं में दशमलव प्रसार का अंत नहीं होता तथा पुनरावृत्ति खंड भी नहीं है। इन्हें अशांत अनावर्ती कहते हैं। ऐसी कुछ संख्याएँ और देखें, इसे p बटे q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है। इसी प्रकार वर्गमूल तीन बराबर एक दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच शून्य आठ शून्य सात पाँच डॉट डॉट डॉट। वर्गमूल पाँच बराबर दो दशमलव दो तीन छः शून्य छः सात नौ डॉट डॉट डॉट। इन्हें भी p बटे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है। अर्थात वे संख्याएँ जो पूर्ण वर्ग नहीं होती हैं, उनका वर्गमूल अपरिमेय संख्याएँ होती हैं। यानी वर्गमूल चार, वर्गमूल छत्तीस परिमेय संख्या हैं, क्योंकि वर्गमूल चार बराबर दो बराबर दो बटे एक तथा वर्गमूल छत्तीस बराबर छः बराबर छः बटे एक, परंतु वर्गमूल तीन व वर्गमूल सात परिमेय संख्या नहीं है। करके देखें, निम्नलिखित संख्याओं में परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या की पहचान कीजिए। पहला वर्गमूल छः, दूसरा वर्गमूल सात, तीसरा ऋण वर्गमूल पच्चीस, चौथा ऋण वर्गमूल आठ, पांचवा वर्गमूल नौ, छठवां वर्गमूल नौ बटे सोलह।
पाई। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार एक पाँच नौ दो छः पाँच तीन आठ नौ डॉट डॉट डॉट। पाई एक अपरिमेय संख्या है जो वृत्त की परिधि और व्यास का अनुपात है। पाई बराबर परिधि बटे व्यास बराबर सी बटे डी। क्या इसका अर्थ यह है कि परिधि या व्यास दोनों में से कम से कम एक संख्या अपरिमेय है या ऐसी कोई परिमेय संख्या नहीं है जिसे व्यास में गुणा करने पर परिधि प्राप्त हो? हम प्रायः पाई का मान बाईस बटे सात लेते हैं, लेकिन यह पाई का लगभग मान है। अपरिमेय संख्याओं का संख्या रेखा पर स्थान निर्धारण। हमने देखा कि दो परिमेय संख्याओं के बीच अनेक परिमेय संख्याएँ होती हैं और उन्हें संख्या रेखा पर दर्शाया जा सकता है। क्या संख्या रेखा पर इन अनेक परिमेय संख्याओं के बाद कोई जगह खाली रह जाती है? अगर परिमेय संख्या भी संख्या रेखा पर अंकित हो सकती है तो यह मानना पड़ेगा कि परिमेय संख्याएँ पूरी संख्या रेखा को नहीं ढकती। हम देखते हैं कि वर्गमूल दो का संख्या रेखा पर कैसे स्थान निर्धारित किया जा सकता है।